मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी कहा जाता है। एकादशी व्रत की शुरुआत उत्पन्ना एकादशी से मानी जाती है। भगवान विष्णु से मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को एकादशी देवी का जन्म हुआ, जिस कारण इस एकादशी का नाम उत्पन्ना एकादशी पड़ा। जो मनुष्य अपने पूरे जीवन काल एकादशी का व्रत रखते हैं, उन्हें मृत्यु के पश्चात वैकुंठ प्राप्त होता है। एकादशी के समान कोई दूसरा व्रत पापनाशक नहीं है। एकादशी का महत्व सुनने मात्र से ही सहस्र गोदान का पुण्य फल प्राप्त होता है। एकादशी व्रत में अन्न का सेवन करने से पुण्य का नाश होता है और दोष लगता है। इसीलिए एकादशी के दिन एक समय फलाहार करना चाहिए। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी में उत्पन्न होने के कारण इस व्रत का अनुष्ठान इसी तिथि से शुरू करना उचित होता है। इसको करने से दिव्य फल की प्राप्ति होती है। उत्पन्ना एकादशी की कथा इस प्रकार से है। पद्म पुराण में धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से एकादशी व्रत का महात्म्य और यह व्रत किस प्रकार किया जाता है, इसको करने से क्या फल प्राप्त होता है और इस पुण्यमयी एकादशी तिथि की उत्पत्ति के विषय में पूछा। तब श्री कृष्ण ने कहा, युधिष्ठिर, सतयुग में मूर नाम का बहुत बलशाली और भयंकर दानव था। मूर ने देवराज इंद्र और सभी देवताओं को पराजित कर स्वर्ग पर अपना अधिकार कर लिया। तब समस्त देवता भयभीत होकर भगवान शिव के पास पहुंचे और उन्हें सारा वृत्तांत कह सुनाया कि मूर के अत्याचारों से भयभीत होकर सभी देवता मृत्यु लोक में इधर उधर भटक रहे हैं। तब भगवान शिव ने देवताओं से कहा कि आप तीनों लोकों के स्वामी अपने भक्तों के दुख को दूर करने वाले प्रभु विष्णु की शरण में जाएं, वह आपका अवश्य कल्याण करेंगे। महादेव जी देवगणों के साथ लेकर शीश सागर गए। शीश सागर में भगवान विष्णु शेषनाग की शैया में योग निंद्रा में लीन थे। भगवान विष्णु को देखकर सभी देवता स्तुति करने लगे और विनती करने लगे कि हे श्री हरि, हम मूर दैत्य से भयभीत होकर आपकी शरण में आए हैं, आप हमारी रक्षा करें। आप ही संसार के उत्पत्ति, पालनकर्ता और संहार करने वाले हैं। आप सर्वव्यापक हैं।
हम पर कृपा करे और उस भयानक दैत्य से हमारी रक्षा करे। देवताओं के मुख से ऐसी वाणी सुनकर भगवान विष्णु ने कहा कि ऐसा कौन सा दैत्य है जिसने देवताओं को जीत लिया है, मुझे उसका नाम बताओ। तब देवराज इंद्र ने कहा, भगवान, प्राचीन समय में नाड़ी जंग नामक एक राक्षस था। उसका महापराक्रमी पुत्र मूर है। वह चंद्रावती नामक नगरी में रहता है। उसने सभी देवताओं को हराकर स्वर्ग पर अपना आधिपत्य जमा लिया है। देवराज इंद्र के मुख से यह बात सुनकर भगवान विष्णु ने कहा, मैं आपकी सहायता अवश्य करूँगा और उस दैत्य से युद्ध करूँगा। देवताओं के अनुरोध पर भगवान विष्णु ने मूर दैत्य पर आक्रमण कर दिया, सैकड़ों असुरों का संहार किया। यह युद्ध दस हजार वर्ष तक चला, परंतु मूर दैत्य नहीं हारा। भगवान विष्णु थककर विश्राम करने लगे, बद्रिका आश्रम चले गए और वह बारह योजन लंबी हेमवती नामक सुंदर गुफा में निंद्रा में लीन हो गए। इस गुफा का एक ही द्वार था। मूर दैत्य ने भगवान विष्णु को मारने के उद्देश्य से जैसे ही उस गुफा में प्रवेश किया, भगवान विष्णु के शरीर से दिव्य अस्त्र शस्त्रों से युक्त एक अत्यंत रूपवती कन्या प्रकट हुई। कांतिमय रूप वाली देवी ने राक्षस मूर को युद्ध के लिए ललकारा और अपने हुंकार से मूर दैत्य को भस्म कर दिया। जब भगवान नारायण योग निद्रा से जागे तो उनके पूछने पर उस कन्या ने भगवान विष्णु को बताया कि उसने मूर दैत्य का वध कर दिया है। इस बात से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु ने एकादशी नामक उस कन्या को मनोवांछित वरदान दिया और उस देवी से कहा कि आपका जन्म एकादशी के दिन हुआ, अतः आप उत्पन्ना एकादशी के नाम से जानी जाएँगी। प्रत्येक एकादशी को मेरे साथ तुम्हारी भी पूजा होगी। जो भक्त एकादशी का व्रत रखेंगे वह समस्त पापों से मुक्त हो जाएँगे और उन्हें अपनी प्रिय तिथि घोषित कर दिया। एकादशी व्रत के लिए प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें। भगवान विष्णु की प्रतिमा के आगे धूप, दीप, नैवेद्य आदि सोलह सामग्री पूरी विधि विधान के साथ पूजा करें। जितना हो सके मौन रहें और भगवान को याद करें। दिन भर भगवान का स्मरण करते रहें। संध्या समय दीपदान करने के बाद फलाहार ग्रहण करें। रात्रि में भोजन बिल्कुल ना करें। अगले दिन सुबह श्री कृष्ण की पूजा करके ब्राह्मणों को भोजन कराए और उन्हें यथा उचित दान दे। इसके बाद स्वयं भोजन ग्रहण करें।
इस तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएं जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।